बच्चों से बात करते समय आप उनको नए शब्दों से परिचित करा सकते हैं। कुछ वर्णन करने के लिए किसी आम शब्द का उपयोग करने के बजाय आप ऐसे शब्द का उपयोग कर सकते हैं जो बच्चे के लिए नया हो। उदाहरण के लिए, यह कहने के बजाय कि ये पेड़ बड़ा है, आप कह सकते हैं कि वो विशाल है, यह ऊँचा है, या लंबा है, या विशालकाय है। या यह कहने के बजाय कि भोजन अच्छा है, आप कह सकते हैं कि ये स्वाद, स्वादिष्ट, रुचिकर या अद्भुत है। ऐसा करने से आप बच्चों को चीज़ों का वर्णन करने के लिए नए शब्द सीखने में मदद करेंगे।